हाई गाईज आम रुबी बडियोधी साइड वेलकम और वेलकम बैक टो माई चैनल आज हम बात करने वाले हैं वेट गेनिंग शेक के रिगाड़ी सो आज हम डिसकस करेंगे टोटल थ्री टाइपस के शेक जो कि मैं यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ प्लस हम बनाएंगे भी सो फर्स्ट शेक जो रहेगा वो उन परसन के लिए है जो कि जिम जाते हैं और एक्सराइज करते हैं जिनको काफी ज़ादा क्यालरेज चाहिए तो फर्स्ट शेक उनके लिए रहेगा सेकिंड शेक उनके लिए रहेगा जो कि थोड़ी बहुत ही एक्सराइज करते हैं थर्ड वन उनके लिए जो कि बिल्कुल भी फिजिकल एक्सराइज नहीं करते, ओफिस या फिर अपने घर पे ही रहते हैं, तो तीनो टाइब के हम शेक मिनाने वाले हैं, सो सबसे पहले हम बात करते हैं, फर्स्ट शेक के रिगारिंग जिसके अंदर आपको आपको अपरोक्स 900 कैलोरीज मिलेगी और प्रोटीन की बात करी तो 48.2 ग्रैम आपको टोटल प्रोटीन मिलेगा, उसके साथ या आपको ठेर सारे वाइट मींड्स और विंडरल्स भी मिलने वाले हैं, तो चिलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम 100 ग्रैम ओट्स लेंगे, और इससे आपक स्कूप यूज करेंगे, फॉरेवर लाइट अल्ट्रा का, इससे आपको 13 ग्रैम प्रोटीन मिलेगा, और धेर सारे वाइट मींड्स और मिन्रल्स मिलने वाले हैं, इस प्रोडक्ट को यूज क्यों किया है, और क्या रीजन है, और अगर आप जादा जानना चाहते हो, तो आई बटन में मैंने इसका लिंक दे दिया है, आप उस वीडियो को कम्प्लीट देख सकते हैं, उसके बाद में हमने जो बर एक पाउडर पीसा था ओर्ट्स का, वो हमने चार स्कूप लेना है, अब हम मीडियम साइज बनेना, जिसका एप्रोक्स वेट 100 ग्रैम होगा, उसक हम इसमें एड करेंगे 500 ml मिल्क, जिससे आपको 17 ग्रैम एप्रोक्स प्रोटीन मिलने वाला है, और 218 कलरीज मिलने वाली है, अब हमने इस पूरे मिक्षर को अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, और रेडी हो चुका है हमारा वेट गेनर शेक, जिससे आपको 900 कलरीज और 48.2 ग्रैम प्रोटीन मिलने वाला है, अगर आपको मीठा पसंद है, तो आप 2 टेबल स्पून फॉरेवर हनी भी यूज कर सकते हैं, अब जो शेक मैं बताने जा रही हूँ, वो उन पर्सन के लिए रहेगा, जो कि थोड़ी बहुत फीजिकल अक्टिविटीज करते हैं, तो इस स्कूप फॉरेवर अल्ट्रा लाइट और वन स्मॉल साइज बनेना यूज करेंगे, अब हमने इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, और रेडी हो चुका है हमारा शेक, अब बात करते हैं उन पर्सन की जो कि बिलकुल भी कोई भी फिजिकल अक्टि आई होब कि ये वीडियो आपको काफी जादा इंफोर्मेटिव एंड हेल्फुल लगा होगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा देन कैंडली लाइक एट और सिस्क्राइब माय चैनल और आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि आप कौन सा शेक बनाने वाले हैं आपको जहां पर भी प्रॉबलम आ रही है और जिस भी टॉपिक पर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो क्रियेट करूँ, काइंडली आप मुझे कमेंट में बताइएगा और मैं जरूर आप सभी की हल्प करूँगी, सो थैंक यू सो माच गाइस, मिलते हैं नेक्स् आप जितु हैं से वीडियो कोई पाहते हैं जेक्स्ट प्रॉबलम आप